All India parent association Delhi सरकार से ये मांग करती है कि वो जो रेगुलर स्कूल में बच्चे पढ़ने वाले हैं उनको कोई भी बहाना लगा के जो है स्कूल से ना निकाला जाए, और दूसरी तरफ जो N O I S centres Delhi सरकार ने चलाए हैं उनको तुरंत बंद कर दिया जाए। दिल्ली सरकार जो है अपने CBSE के जो रिजल्ट्स हैं उनको बेहतर दिखाने के लिए बहुत ही घटिया तरीका जो है इस्तेमाल करती है, जिसके अंदर जो भी उनको लगता है कि ये बच्चा वीक है उसको निकाल देते हैं, हैं या फेल हो जाता है तो निकाल देते हैं। पिछले छः साल के अंदर लगभग छः से सात लाख बच्चे नाइन क्लास से लेकर ट्वेल्व क्लास के बच्चों को इन्होंने निकाल दिया। शुरू में उनको पत्राचार के लिए बोला और जब वो पत्राचार में भी फेल हो गए तो उनको जो है उनके लिए 2016-17 के अंदर इन्होंने जो है N O I S centre बना दिया, जो कि बहुत ही सब स्टैंडर्ड एजुकेशन सिस्टम है, हैं। तो ये जो तरीका है दिल्ली सरकार जो अपना रही है बहुत ही गलत है, हैं, बच्चों के हितों के खिलाफ है। और इनमें जो बच्चे निकलते हैं, निकाले जाते हैं, वो अधिकतर उनमें लड़कियां होती हैं। और ये सब आप हम लोग समझते हैं कि गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो है बहुत ही वीकर सेक्शंस के जो है बच्चे जाते हैं। अभी लेटेस्ट दिल्ली सरकार ने 9000 बच्चे आइडेंटिफाई किए हैं जो मोस्ट प्रोबेबली जो ऑनलाइन कनेक्ट नहीं हो रहे थे पेंडेमिक के अंदर, उनकी लिस्ट बनाकर अपने सारे अफसरों को बोला है कि इन बच्चों को ढूंढो और सबको एन ओ I S में जो है वो एडमिशन कराओ। तो ये बहुत बड़ा अन्याय, एक पाप दिल्ली सरकार जो है बच्चों के खिलाफ कर रही है। एक तरफ तो खुद इतना प्रोपेगेंडा करती है कि हम वर्ल्ड क्लास स्कूल हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि बच्चों के साथ जो है बहुत घोर अन्याय कर रहे हैं। कमज़ोर वर्ग के बच्चों को तो पकड़ पकड़ के स्कूल में लाना चाहिए। इंटरेस्टिंग ये है कि एक तरफ बच्चों को जो है जो भी कमज़ोर नज़र आते हैं उनको स्कूल से निकाल देते हैं, दूसरी तरफ हज़ारों हज़ारों बच्चों को जो बाहर हैं स्कूल से उनको एडमिशन नहीं देते कोई ना कोई बहाना लगा के। और उसका रिजल्ट ये हुआ है कि आज कम से कम नहीं तो 10 से 15 लाख बच्चे जो स्कूल के अंदर होने चाहिए, जिसमें दो ढाई लाख डिसेबल्ड बच्चे हैं, वो सब स्कूल से बाहर हैं। तो ये बहुत ही गंदी राजनीति जो है आम आदमी पार्टी दिल्ली सरकार में कर रही है। Thank you.